G20 शिखर सम्मेलन 2023 जो कि भारत में हुआ था, ये एग्ज़ाम पर्पज से कितना इंपॉर्टेंट है, आज इसको हम लोग टू The Point theory के थ्रू साथ ही साथ कुछ क्वेश्चंस के थ्रू देखेंगे। तो इसमें जो हमारा टॉपिक होगा वो ये होगा कि G20 क्या है, G20 सदस्य देश कितने हैं, इनको ट्रिक के थ्रू हमको याद कैसे करना है, और G20 का थीम क्या था, logo क्या था, और कितने कंट्री इसमें इन्वाइटेड थी, और इसमें जो महत्वपूर्ण बैठकें हुई थी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनको हम लोग देखेंगे। साथ ही साथ अंत में हम लोग इससे रिलेटेड 55 क्वेश्चन करेंगे, जिससे आपका ये जो G20 है वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपसे कोई भी चीज़ यहाँ पे बाकी नहीं रह जाएगा जो एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, राइट। तो चलिए फिर बिना देरी किए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो पहला ही हमारा टॉपिक होगा G20 शिखर सम्मेलन का, कि G20 क्या है। तो एकदम टू The Point चीज़ों को देखेंगे, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, राइट। सो G20 जिसको हम Group of Twenty भी कहते हैं, इसका गठन 1999 में हुआ था। यह 19 देश और एक यूरोपियन यूनियन का अनौपचारिक समूह होता था। अब क्या होगा, ये होता था क्योंकि अभी आपका एक मेंबर और यहाँ पे ऐड हो गया है, अफ्रीकन यूनियन, ठीक है, अफ्रीकन यूनियन G20 में और ऐड हो गया है। तो G20 अब G20 नहीं रहा बल्कि G21 हो जाएगा। अब अगर हम बात करें यहाँ पे तो G20 शिखर सम्मेलन में हर साल इन देशों के नेता एक जगह जुटते हैं और वैश्विक अर्थव्यवस्था को बढ़ाने पर चर्चा करते हैं। सो इसका जो मेन पर्पस होता है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था को बढ़ाना, राइट। और यहाँ पे ये जितने भी देश हैं, जितने भी यूनियन हैं, इनके जो नेता होते हैं, चाहे किसी के राष्ट्रपति हों या किसी के प्रधानमंत्री या फिर किसी के महाराज हों, राइट, तो वो सब यहाँ पे जुड़ते हैं और वैश्विक अर्थव्यवस्था को बढ़ाने पर चर्चा करते हैं। सो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है कि इसका जो फॉर्मेशन हुआ था 26 सितंबर 1999 को, और इसमें जो मेंबर अब हो चुके हैं वो 21, जिसमें अभी भी 19 कंट्रीज़ हैं, पहले भी 19 ही कंट्रीज़ थी, और दो यूनियन हो गया है, एक आपका यूरोपियन यूनियन और एक आपका अफ्रीकन यूनियन, राइट। तो ये आप देखिए 2008 में जब दुनिया भयानक मंदी का सामना कर रही थी, इसके बाद इसे शीर्ष नेताओं के संगठन में तब्दील कर दिया गया। इससे पहले क्या होता था कि ये जो आपका होता था बैठक, वो जो हर देश के जो सेंट्रल बैंक हैं, ठीक है, उनके जो गवर्नर होते थे उन्हीं के बीच होता था, या फिर जो वित्त मंत्री होते थे उन्हीं के बीच होता था। लेकिन 2008 में दुनिया ने जब भयानक मंदी का सामना किया, इसके बाद इसे शीर्ष नेताओं के संगठन में तब्दील कर दिया गया, और यहाँ पर उनके साथ-साथ अब देश के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं, जो राष्ट्रपति हैं या फिर प्रधानमंत्री हैं, जो भी जिस देश के लीडर हैं, उनके साथ ये बैठक होने लगा। इसके बाद यह तय किया गया कि साल में एक बार G20 राष्ट्रों के नेताओं की बैठक की जाएगी, राइट। अब अगर हम बात करें तो G20 शिखर सम्मेलन में कि G20 के सदस्य देश कौन-कौन से हैं, तो ये केवल G20 के हैं, G21 के नहीं हैं। तो ये चीज़ें तो आपको देखिए गूगल पे हर जगह पे अवेलेबल है, मिल जाएंगी, बट ज़्यादा प्रॉब्लम है इसको याद करने का, और ये याद होना भी चाहिए क्योंकि क्वेश्चन तो कहीं से भी बन सकता है कि G20 में कौन-कौन से सदस्य देश शामिल हैं वो बताइए, या फिर ऑप्शन में दे देगा कि इनमें से कौन सा ऐसा देश है जो G20 में G20 के सदस्य देश नहीं है।
तो यहाँ पे बस सिंपली देख लेते हैं, फिर इसको ट्रिक देख लेते हैं कैसे याद करना है। तो ये अर्जेंटीना हो गया, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Korea गणराज्य, मैक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण कोरिया, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम, अमेरिका और यूरोपीय संघ। तो ये 20 कंट्री अभी तक थी, 20 कंट्री नहीं 19 कंट्री और एक आपका यूरोपियन यूनियन, राइट, यूरोपीय संघ। अब यहाँ पे बात करें अगर हम लोग इसको याद कैसे करना है तो ये काफ़ी जगह पे आपको ट्रिक मिल जाएगा, ठीक है। ये ट्रिक बना करके लोग इसको याद कराए हैं तो ये बेटर है I think, ये जो ट्रिक बनाया गया है। इसमें अगर हम बात करें तो पहले ये था गुरुजी सीता अब S S C F C I में है, लेकिन अभी जो अफ्रीकन यूनियन है इसके जुड़ जाने की वजह से अगर यहाँ पे आप ए और कर दीजिए तो ये आपका ट्रिक अभी भी वैसा का वैसा ही रह जाएगा। बस ये हो जाएगा कि ए गुरुजी सीता अब S S C F C I में है, तो यहाँ पे है को छोड़ करके बाकी सबका यहाँ पे मीनिंग निकलता है, राइट। तो देख लेते हैं, जैसे ए फॉर क्या है आपका African Union, G for Germany, U for USA, R for Russia, U for UK, J for Japan, I for Indonesia, S for South Korea, I for Italy, T for Turkey, A for Australia, A for Argentina, B for Brazil, S for Saudi Arabia, S for South Africa, C for Canada, F for France, C for China, I for India, M for Mexico, E for European Union. अगर ये आपको याद हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज आप इस, इसको एक बार ज़रूर पढ़े रहें ताकि अगर कभी भी एग्जाम में पूछे तो आपके माइंड में स्ट्राइक करे, राइट। वैसे मैं इस वाले ट्रिक पे ज़्यादा डिपेंड नहीं करता हूँ। ये जो आपका ट्रिक है वो लेटर वाइज है, और लेटर वाइज होने का मतलब हो गया कि अब आई से दो चीज़ें हो गई, तीन चीज़ें, इंडोनेशिया हो गया, इटली हो गया, इंडिया हो गया, तो आप किसको मानोगे। इस वजह से ये वाला जो ट्रिक है मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है, जो न्यूमोनिक्स करके होता है वो थोड़ा बेटर होता है, बट फिर भी आपको किसी तरीके से इसको याद रखना है। अब आगे अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो G20 के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे तथ्य हैं, उनको देख लें अगर आप लोग। तो G20 के लिए अगर हम बात करें तो कोई अस्थायी सचिवालय नहीं है, इसका कोई हेडक्वार्टर नहीं है, क्योंकि हर देश में ये होता है, और वहीं पे इसका कोई एक अस्थायी अध्यक्ष नहीं है, हर देश बारी बारी से इसका अध्यक्ष बनता है। बाकी अगर हम बात करें G20 देशों का वैश्विक व्यापार में कितना हिस्सा है तो 75% से अधिक, ठीक है। अगर हम G20 को मिलाएं, G20 को लें और पूरे वर्ल्ड को देखें तो G20 इसमें 75% हिस्सेदारी रखता है पूरे वर्ल्ड में, वैश्विक व्यापार में। और वहीं पे अगर हम बात करें यहाँ पे जीडीपी होना चाहिए, राइट, जीडीपी। सो विश्व के जीडीपी में इसका कितना योगदान है तो 85%। तो G20 में जितने भी देश शामिल हैं अगर उनकी जीडीपी को देखा जाए और पूरे वर्ल्ड के जीडीपी, जीडीपी को देखा जाए तो G20 का जो योगदान है वो लगभग 85% है। और वहीं पे विश्व की दो तिहाई जनसंख्या इन्हीं की है। तो G20 में जितनी G20 देश हैं उनकी अगर जनसंख्या को देखें और पूरे कंट्री की, पूरे देश की, पूरे वर्ल्ड की, तो G20 दो तिहाई जनसंख्या रखती है पूरे वर्ल्ड की, राइट। दो तिहाई का मतलब लगभग आपका 66.67%, राइट। और वहीं पे अगर एरिया वाइज बात करें तो ये 60%, राइट, 60% एरिया वाइज, ये भी अगर आप लोग याद रखें तो बेटर है। एरिया वाइज ये कितना कवर करता है G20 पूरे वर्ल्ड में, तो ये 60% कवर करता है।
वहीं पे अगला है कि G20 अध्यक्षता के तहत एक वर्ष के लिए G20 एजेंडा का संचालन किया जाता है और शिखर सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। तो ये साल में एक बार किया जाता है इसका आयोजन, जबकि एक बार ऐसा हुआ था 2009 में कि यूनाइटेड किंगडम किया था इसको, फिर यूएसए किया था जस्ट, राइट। तो ये एक साल में दो बार हो गया था 2009 में। अब वहीं पे अगर हम बात करें तो G20 में दो समानांतर ट्रैक होते हैं, एक तो आपका वित्त ट्रैक होता है, एक आपका शेरपा ट्रैक होता है। वित्त ट्रैक का मतलब कि वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर होते हैं वो वित्त ट्रैक का नेतृत्व करते हैं, जो कि पहले ऐसा होता था कि वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक के जो गवर्नर होते थे यही इनका संचालन करते थे, ठीक है, इन्हीं की बैठक होती थी। लेकिन वहीं 2008 के बाद आपने देखा कि इनको देश के शीर्ष जो नेता हैं उनमें तब्दील कर दिया गया, राइट। और जो शेरपा ट्रैक होता है, ये शेरपा ट्रैक का नेतृत्व शेरपा करते थे। इसमें कौन सी बड़ी बात मैंने बता दी, देखिए शेरपा ट्रैक का नेतृत्व जो शेरपा करते हैं, शेरपा का मतलब ये है कि जो भी जैसे भारत की हो गई, इंडिया की अपनी जो एजेंसियां हो गई, ठीक है, जितनी एजेंसियां काम कर रही हैं, साथ ही साथ जो विदेश की जो एजेंसियां हैं, इनके बीच समन्वय को बनाए रखने का काम ये करते हैं जो शेरपा होते हैं, ठीक है। शेरपा शेरपा एक तरीके से यहाँ भी ये लीडर का ही काम करते हैं। वैसे जो अध्यक्षता कर रहे थे वो अपने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ही कर रहे थे, बट फिर भी अगर हम बात करें यहाँ पे कि जो शेरपा होता है वो देखता है कि जो विदेशी एजेंसियाँ हैं, ठीक है, विदेश, विदेशी एजेंसियाँ हैं और जो भारत की एजेंसियाँ हैं, इनके बीच हमको समन्वय को कैसे बनाना है, वो काम इस शेरपा का था, ठीक है। एक तरीके से इनका बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पे योगदान था कि यही सारा चीज़ यहाँ पे कवर कर रहे थे, सब चीज़ों को देख रहे थे कि जो विदेशी एजेंसियाँ और भारत की एजेंसियाँ हैं इनके बीच अब अपने जो प्रधानमंत्री राष्ट्राध्यक्ष हैं वो जो इस बार अध्यक्षता कर रहे थे G20 की, वो तो सब चीज़ें देखेंगे नहीं, इस वजह से एक शेरपा को लगाया गया था यहाँ पे, ठीक है, शेरपा। तो ये जो शेरपा है इस बार कौन थे, तो वो थे अमिताभ कांत, ठीक है। कौन थे ये? अमिताभ कांत। ये एक ब्यूरोक्रेट हैं, जबकि सेकंड नंबर के ये क्या हैं, सीईओ हैं नीति आयोग के, ठीक है, नीति आयोग के। तो ये इंपॉर्टेंट है आपका अमिताभ कांत, इसको आप ज़रूर याद रखना, ठीक है। ये शेरपा थे। अब वहीं पे बात करें हम working style of G20, तो G20 का जो वर्किंग स्टाइल है वो आपका क्या है, ट्राइको है। ट्राइको भी आप याद रखिएगा, इसकी अध्यक्षता ट्राइको द्वारा समर्थित है। मतलब ट्राइको में क्या होता है, जो आपका वर्तमान में है वो, और साथ ही साथ जो इसके पिछले में, पिछले वर्ष में जो अध्यक्षता करा था वो, और जो अगले वर्ष में अध्यक्षता करेगा वो, जो आपके देश हैं ये आपके ट्राइको में आते हैं। सो पिछला, वर्तमान और आने वाला अध्यक्षता, इसको हम लोग ट्राइको बोलते हैं। भारत की अध्यक्षता के दौरान ट्राइको में क्रमशः इंडोनेशिया, भारत और ब्राज़ील शामिल हैं, राइट। तो यहाँ पे ये भी आपसे पूछा जाता है कि ट्राइको में कौन शामिल हैं, तो इंडोनेशिया और ब्राज़ील, भारत तो है ही है, राइट। अब हम लोग देख लेते हैं G20 शिखर सम्मेलन के logo के बारे में। तो यहाँ पे जैसा कि आप logo देख रहे हो कि इसमें एक खिलता हुआ कमल का फूल है, उसके ऊपर पृथ्वी को दिखाया गया है। तो इसके दिखाने का मतलब ये है कि ये जो खिलता हुआ कमल का फूल है, जैसे कि ये कीचड़ में रह करके भी खिलता रहता है या फिर अपना विकास करता रहता है, उसी तरीके से यहाँ पे पृथ्वी को दिखाया गया है उसके ऊपर कि चुनौतियों के बीच भी ये विकास कर रहा है।
और भी इसके बारे में अगर हम लोग जानें तो G20 logo भारत के राष्ट्रीय ध्वज के जीवंत रंगों केसरिया, सफ़ेद और हरे एवं नीले रंगों से प्रेरित है। तो टोटल चार रंग हैं इसमें, जैसा कि अपने नेशनल फ्लैग में होता है, जो आपका नेशनल फ्लैग तिरंगा है उसमें केसरिया, सफ़ेद, हरा और जो व्हील होता है उसका चक्र होता है वो नीले रंग का होता है, तो उसी से प्रेरित है ये। और इसमें भारत के राष्ट्रीय पुष्प कमल को पृथ्वी ग्रह के साथ प्रस्तुत किया गया है, जो चुनौतियों के बीच विकास को दर्शाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि केसरिया भी रंग है, हरा भी रंग है और यहाँ पे नीला भी रंग है और ये आपका बीच में वाइट कलर है, ठीक है। इसका बैकग्राउंड की वजह से यहाँ पे नहीं, तो ये वाइट कलर का है, राइट। तो ये आपके चार कलर हैं और उसके साथ साथ पृथ्वी जीवन के प्रति भारत के पर्यावरण अनुकूल दृष्टिकोण को दर्शाती है, जिसका प्रकृति के साथ पूर्ण सामंजस्य है। G20 logo के नीचे देवनागरी लिपि में भारत लिखा है, तो यहाँ पे इसके नीचे देवनागरी लिपि में भारत भी लिखा गया है, राइट। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें G20 शिखर सम्मेलन के थीम के बारे में, विषय क्या इसका है, तो विषय भी भारत ही तय करेगा क्योंकि भारत में हो रहा है। तो तो विषय के बारे में सिंपली बात करें तो वसुधैव कुटुंबकम, हिंदी में अगर आपसे पूछेगा तो यही पूछेगा, चाहे हिंदी में पूछे या इंग्लिश में, वसुधैव कुटुंबकम, या फिर आपसे एक और ऑप्शन में हो सकता है one earth one family one future. इसका मतलब होता है एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य, ठीक है। और मुझे जहाँ तक लगता है इसमें अगर क्वेश्चन कोई बनाना होगा इसके थीम से रिलेटेड, तो यहाँ पे पूछा जा सकता है कि जो इसका थीम है वो कहाँ से लिया गया है, तो ये लिया गया है महा उपनिषद, ठीक है, महा उपनिषद के प्राचीन संस्कृत पाठ से लिया गया है। तो भारत का G20 अध्यक्षता का जो विषय है वो है वसुधैव कुटुंबकम, या फिर एक पृथ्वी एक कुटुंब, एक कुटुंब का मतलब एक फैमिली एक परिवार और एक भविष्य, ये है आपका थीम और ये लिया गया है महा उपनिषद से, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कहाँ से लिया गया है? महा उपनिषद से। अब देखिए यहाँ पे कुछ ऐसे भी देश हैं जिनको यहाँ पे आमंत्रित किया गया था, इनवाइट किया गया था इस G20 शिखर सम्मेलन में, क्योंकि इसमें जो G20 आपका है उसमें 19 कंट्रीज़ ऑलरेडी ही हैं और साथ ही साथ अब दो आपके संघ भी हो गए हैं, ठीक है। एक आपका यूरोपियन यूनियन हो गया है, एक आपका अफ्रीकी यूनियन हो गया है। तो ये तो आपके हो गए टोटल 21, साथ ही साथ 9 और देश को यहाँ पे इनवाइट किया गया था। अब वो जो 9 देश हैं वो भी इंपॉर्टेंट है कि किनको किनको बुलाया गया था, उनको मेहमान के रूप में, अतिथि के रूप में बुलाया गया था। तो पहले नंबर पे शेख हसीना, इनका तो आना ज़रूरी ही था, ठीक है। तो बांग्लादेश, बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, इनको बुलाया गया था। इसी तरीके से मिस्र के जो राष्ट्रपति हैं Abdel Fattah Saeed Hussein Khalil al Sisi को बुलाया गया था। नाइजीरिया के जो राष्ट्रपति हैं बोला अहमद टिनुबू को बुलाया गया था। ओमान के राज्य के जो प्रधान हैं सुल्तान हैथम बिन तारिक, इनको बुलाया गया था। साथ ही साथ संयुक्त अरब अमीरात, इनको भी बुलाना ज़रूरी होता है। तो इनके जो राष्ट्रपति हैं शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान और मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगन्नाथ को बुलाया गया था, नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मार्क रूट को बुलाया गया था, सिंगापुर के प्रधानमंत्री ली सिन लुंगा को बुलाया गया था और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो साचेंज को बुलाया गया था। तो यहाँ पे अगर आपसे कंट्री पूछे तो आपको याद रखना है बांग्लादेश, मिस्र, नाइजीरिया, ओमान, संयुक्त अरब अमीरात, मॉरिशस, नीदरलैंड, सिंगापुर और स्पेन, इन नौ कंट्रीज़ को बुलाया गया था अतिथि के रूप में, राइट। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात कर लें जो G20 शिखर सम्मेलन है, इसकी सूची जो इसकी लिस्ट है, अब तक कौन-कौन से देश इसकी मेज़बानी कर चुके हैं, तो यहाँ पे भी आपको पूरा यहाँ पे याद नहीं करना है। मेरे हिसाब से आप अगर शुरुआत के दो तीन याद कर लो, ठीक है, और लास्ट के जो तीन चार हैं उनको यदि याद कर लो तो काफ़ी हैं। तो यहाँ पे हम लोग जल्दी से देख लेते हैं कि जो G20 शिखर सम्मेलन हुआ था ये कब कब कहाँ कहाँ आयोजित हुआ था। तो बात करें अगर पहला यहाँ पे जो G20 शिखर सम्मेलन हुआ था वो आपका कब हुआ था, तो 14 से 15 नवंबर 2008। यहाँ पे आपको सारी चीज़ें जानने की ज़रूरत है जो पहला हुआ था। और मेज़बान देश यहाँ पे कौन था, तो संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। तो अमेरिका में ये हुआ था राष्ट्रीय भवन संग्रहालय वाशिंगटन डीसी में। और इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे, तो उस टाइम पे जॉर्ज डब्ल्यू ब्रूस थे यहाँ पे अध्यक्ष, जो डी G20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहे थे। कौन कर रहे थे, तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश ये अध्यक्षता कर रहे थे। ये संयुक्त राज्य अमेरिका में पहला G20 शिखर सम्मेलन हुआ था और 2008 में हुआ था। तो इसकी जो पहली यहाँ पे शिखर सम्मेलन हुआ था, इसकी जितनी भी डाटा है वो इंपॉर्टेंट है, राइट। अब उसके बाद अगर हम बात करें तो जो सेकंड हुआ था वो 2 अप्रैल 2009 को यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है, एक्स सी एल लंदन, लंदन में हुआ था। और गार्डन ब्राउन इसके क्या थे, गार्डन ब्राउन इसके अध्यक्ष थे। और तीसरा जो आपका शिखर सम्मेलन हुआ था G20 शिखर सम्मेलन, वो आपका 2009 में हुआ था संयुक्त राज्य अमेरिका में अगेन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा 2009 में एक तो अप्रैल में ही हो गया था और दूसरा सितंबर में फिर से हुआ, ये अगेन अमेरिका में हुआ और बराक ओबामा उस टाइम पे अमेरिका के राष्ट्रपति थे, तो ये यहाँ पे अध्यक्षता कर रहे थे इस G20 शिखर सम्मेलन का। ऐसे ही जो चौथा आपका था वो कनाडा में हुआ था, स्टीफन हार्पर इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। पांचवा जो हुआ था दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया में हुआ और ली म्यूंग बक इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। छठा जो हुआ ये आपका फ्रांस में हुआ 2011 में और निकोलस सरकोजी इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। ऐसे ही जो सातवां आपका G20 शिखर सम्मेलन हुआ ये 2012 में मैक्सिको में फेलिप कॉल्डेरन इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। और आठवां जो आपका हुआ था शिखर सम्मेलन वो रूस में हुआ था, ठीक है, और व्लादिमीर पुतिन जो कि अभी भी यहाँ के राष्ट्रपति बने हुए हैं, तो व्लादिमीर पुतिन ने इसकी अध्यक्षता करी थी। आठवां जो G20 शिखर सम्मेलन हुआ था कहाँ पे हुआ था, रूस में 2013 में। और सेंट पीटर्सबर्ग, ये भी आप याद कर लीजिएगा, ये यहाँ पे हुआ था रूस के, और व्लादिमीर पुतिन इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। नौवां शिखर सम्मेलन ऑस्ट्रेलिया में हुआ था 2014 में हुआ था और ब्रिस्बेन में हुआ था। टोनी एबाट इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। दसवां जो शिखर सम्मेलन है ये आपका 2015 में टर्की में हुआ था और रिस्प टेइप एर्डोगान इन्होंने इसकी अध्यक्षता करी थी, राइट। अगला जो यहाँ पे है शिखर सम्मेलन, ग्यारहवां शिखर सम्मेलन, ये चाइना में हुआ था, ठीक है, 2016 में। 2016 का कहाँ पे हुआ था? तो अब जितने भी पास आ रहे हैं वो थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। तो ग्यारहवां जो शिखर सम्मेलन हुआ था 2016 में, चाइना ने इसकी मेज़बानी करी थी और यहाँ पे जिनपिंग, जी जिनपिंग नहीं, सी जिनपिंग कर लीजिए, ठीक है, या फिर जी भी पढ़ सकते हैं, एक्स आई लिखा होता है। तो ये जो थे सी जिनपिंग, इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, ठीक है, ग्यारहवीं G20 शिखर सम्मेलन, ठीक है, 2016 की, ठीक है, कहाँ पे हुआ था? तो चाइना में हुआ था, हांगझो अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी केंद्र हांगझो में हुआ था और सी जिनपिंग इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। बारहवीं जो आपकी G20 शिखर सम्मेलन है, 7 से 8 जुलाई 2017 के बीच जर्मनी में हुई थी ये, और हैमबर्ग मेला हैमबर्ग में हुआ था ये, एंजेला मार्केल इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, एंजेला मार्केल। और यहाँ पे तेरहवीं जो आपकी शिखर सम्मेलन हुआ था 2018 की बात है, तो 2018 में तेरहवीं शिखर सम्मेलन अर्जेंटीना में हुआ था और अर्जेंटीना के भी कोस्टा सालगुए सालगुएरा सेंटर, ये कहाँ पे आता है? तो ब्यूनस आयर्स में। और ये इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था? तो ये कर रहे थे मॉरिसियो मैक्री, ठीक है, मॉरिसियो मैक्री। तो ये तेरहवीं थी, अर्जेंटीना में हुई थी, राइट। अब अगर हम बात करें चौदहवीं की, तो चौदहवीं जो हुई थी शिखर सम्मेलन वो जापान में हुआ था, शिंजो अबे, ठीक है, शिंजो अबे इसकी अध्यक्षता कर रहे थे। इंडेक्स ओसाका, ओसाका में हुआ था ये, ठीक है, इंटेक्स ओसाका। अगला पंद्रहवीं जो आपकी शिखर सम्मेलन हुई थी ये सऊदी अरब 2020 की, 2020 की जो पंद्रहवीं शिखर सम्मेलन हुई थी ये सऊदी अरब में हुआ था और इसकी अध्यक्षता कर रहे थे सलमान, ठीक है, कौन कर रहे थे? सलमान। और वहीं पे सोलहवीं जो आपकी शिखर सम्मेलन थी ये 2021 की थी और इटली में हुई थी, इटली में, इटली के रोम में, और ग्यूसेप कांटे इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, राइट। अब अगर हम बात करें सोलहवीं हो गया, सत्रहवीं जो था, सत्रहवीं G20 शिखर सम्मेलन, इसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था? तो इंडोनेशिया, इंडोनेशिया यहाँ पे इसकी मेज़बानी कर रहा था। 2022 का ये था सत्रहवीं, जो जस्ट इससे पहले हुआ था, तो यहाँ से आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सत्रहवां, अट्ठारहवां और उन्नीसवां। तो सत्रहवां वाला इंडोनेशिया कर रहा था, 15 से 16 नवंबर 2022 तक, ठीक है, ये चला था। और जोको विडोडो इसके अध्यक्ष थे, जोको विडोडो क्या थे? इसके अध्यक्ष थे। और वहीं पे ये कहाँ पे हुआ था? बाली में, सिंपली आप बाली इसको याद रखिएगा। अट्ठारहवीं जो G20 शिखर सम्मेलन हुई थी ये 2023 की, अभी जस्ट भारत ने इसको किया 9 से 10 सितंबर, ठीक है, अभी ख़त्म किया। और ये प्रगति मैदान में हो रहा था, लेकिन इसका नाम अगर आपको बताना होगा तो आपको बताना है भारत मंडपम, ठीक है, भारत मंडपम, और वहीं पे इसका अध्यक्ष, इसके अध्यक्ष कौन थे तो सबको पता है ये अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। और अगला जो हमारा आता है उन्नीसवां शिखर सम्मेलन जो होगा, G20 शिखर सम्मेलन, वो कहाँ पे होगा तो ब्राज़ील में, ठीक है, ब्राज़ील में ये सौंप दिया गया है अब ब्राज़ील को। और लुइज इनासियो लूला दा सिल्वा, बस ये आपको याद रखना है, लूला दा सिल्वा ये काफ़ी फेमस हो गए, ठीक है, काफ़ी चर्चे में आ गए जैसे इनको ये अध्यक्षता मिली। तो लूला दा सिल्वा इसकी अध्यक्षता करेंगे 2024 में जो 19वीं होगी, राइट। तो आपको क्या याद रखना है, सत्रहवीं, अट्ठारहवीं, अभी कौन सी हुई अट्ठारहवीं, ये इंपॉर्टेंट है। और जो सत्रहवीं हुई थी, उन्नीसवीं जो होनी है वो ब्राज़ील में होनी है और लूला दा सिल्वा इसकी अध्यक्षता करेंगे। और आपका जो पहला हुआ था अमेरिका में, ठीक है, वो आपको याद रखना है। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो G20 2023 की कुछ बैठकें हुई थी जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन जब आएंगे यहाँ पे तो उसको हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट है। फिलहाल में आप यहाँ पे जितनी यहाँ पे meetings हैं उनको एक बार देख लीजिए, फिर क्वेश्चंस के थ्रू हम लोग देख लेंगे कि जो जो इंपॉर्टेंट है क्या-क्या पूछा जा सकता है। तो फर्स्ट जो शेरपा मीटिंग हुई थी वो उदयपुर में हुई थी, ठीक है, शेरपा मीटिंग। शेरपा मैंने बताया कि शेरपा का मतलब कि जो मेन होता है हेड, एक तरीके से जिसको शेरपा उसको दिया जाता है जो सारी चीज़ों को अच्छे से बोल सके, कर सके, ठीक है, एक लीडर बनाया जाता है। अगला हमारा है first finance and central bank deputies meeting, तो ये कहाँ पे हुआ था, बेंगलुरु में, ठीक है। तो फर्स्ट शेरपा मीटिंग ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है उदयपुर में। उसके बाद first finance and central bank deputies meeting, मतलब कि जो वित्त है और सेंट्रल बैंक के जो यहाँ पे, अ, जो हेड हैं इनकी जो meetings हुई थी वो बेंगलुरु में हुई थी। फिर फर्स्ट डेवलपमेंट वर्किंग मीटिंग ये मुंबई में हुई थी। First framework working group meeting ये बेंगलुरु में हुई थी। First health working group meeting ये तिरुवनंतपुरम में हुआ था। तो देखिए जो स्वास्थ्य से रिलेटेड है वो कहाँ पे हुआ था, तिरुवनंतपुरम में, तो ये इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है थोड़ा। फिर first international financial architecture working group meeting ये चंडीगढ़ में हुआ था, ठीक है, चंडीगढ़ में ये first financial architecture working group meeting की बात हो रही है। फिर first educational working group meeting ये चेन्नई में हुआ था। और first employment working group meeting ये जोधपुर में हुआ था, ठीक है। और यहाँ पे first sustainable finance working group meeting ये गुवाहाटी में हुई थी। ऐसे ही first tourism working group meeting ये, अ, रन ऑफ कच्छ में हुआ था। और first environment climate working group meeting ये कहाँ पे हुआ, तो बेंगलुरु में। और first agriculture working group meeting ये इंदौर में हुआ। और digital economy working group meeting ये लखनऊ में हुआ, ठीक है। तो यूपी के लखनऊ में कौन सा हुआ था, digital economy working group meeting. तो यूपी वाले इसको ज़रूर याद रखें कि digital economy working group meeting ये कहाँ पे हुआ था, लखनऊ में। और वहीं पे first cultural working group meeting ये कहाँ पे हुआ था, तो खजुराहो में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा, खजुराहो में। और G20 foreign minister meeting ये भी इंपॉर्टेंट है आपका, ये दिल्ली में हुआ था। G20 फॉरेन मिनिस्टर्स की जो मीटिंग हुई थी ये दिल्ली में। और first anti corruption working meeting ये हुई थी गुरुग्राम में। और first trade investment working group meeting ये मुंबई में हुआ था। और first disaster management working group meeting ये गांधीनगर में हुआ था, गुजरात के गांधीनगर में। तो first disaster management working group meeting ये गांधीनगर में हुआ था।
G20 से रिलेटेड अगर कुछ क्वेश्चन की बात करें, कुछ क्या यहाँ पे टोटल 50 क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और उसमें आपका सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है, when was the first G20 summit held, तो पहला G20 शिखर सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? तो ये 2008 में किया गया था, ठीक है। अगला है कि which country hosted the first G20 summit, तो पहला G20 summit, अ, किसने, अ, किसने करी थी उसकी मेज़बानी? तो यूएसए ने करी थी। ये सब हम लोग देख चुके हैं थ्योरी में। अगला हमारा है कि what does the acronym G20 stands for, G20 का संक्षिप्त रूप क्या है? तो इसे ग्रुप ऑफ 20 भी कहा जाता है। How many countries are member of the G20, so G20 के कितने देश यहाँ पे सदस्य हैं? तो एक तो आपकी 19 कंट्रीज़ हैं, 19 देश हैं। साथ ही साथ इससे पहले अभी तक क्या था, एक यूरोपियन यूनियन था, लेकिन 2023 में, अ, 9 से 10 सितंबर के बीच जो सम्मेलन हुआ उसमें अफ्रीकन यूनियन को एक और सदस्य बनाया गया, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला है कि which country is the current chair of the G20, so G20 का वर्तमान अध्यक्ष कौन सा है? तो अध्यक्ष इसमें कौन सा देश है? तो भारत है। Which city will host the 2023 G20 summit, so 2023 G20 शिखर सम्मेलन की मेज़बानी कौन सा शहर कर रहा था? करेगा नहीं, यहाँ पे कर रहा था, तो ये न्यू दिल्ली कर रहा था, राइट। अगला है कि what is the theme of 2023 G20 summit, G20 शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? So one earth one family one future, या फिर वसुधैव कुटुंबकम, ऐसा लिखा आपको देखने को मिल जाएगा। How often is the G20 summit held, so G20 शिखर सम्मेलन कितनी बार आयोजित होता है? सो वंस अ ईयर, तो साल में एक बार होता है। हालांकि, अ, 2009 की बात है, जब यहाँ पे 2009 में यूनाइटेड किंगडम और यूएसए यहाँ पे एक ही साल में दो बार हुआ था इसका आयोजन, ठीक है, 2009 में, जिसकी वजह से यूएसए दो बार अब तक इसका आयोजन करा चुका है। अगला है कि which city hosted the 2022 G20 summit, so 2022 G20 शिखर सम्मेलन की मेज़बानी किस शहर ने कर-, करी थी? तो मैंने बोला कि आपको लास्ट के 3-4 और स्टार्टिंग के 3-4 जरूर याद होने चाहिए। तो 2022 का इंडोनेशिया ने किया था बाली में, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। अगला है कि which country hosted the 2021 G20 summit, so 2021 की अगर हम बात करें G20 शिखर सम्मेलन की मेज़बानी किस देश ने करी थी, तो ये इटली ने करी थी। और वहीं पे in which year G20 declared itself the primary venue for international economic and financial corporation, so किस वर्ष में G20 ने स्वयं को अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक और वित्तीय सहयोग के लिए प्राथमिक स्थल घोषित किया? तो ये 2009 में किया, राइट, 2009 में। अगला है कि which country is the second most recent addition to the G20, so हाल ही में G20 में कौन सा देश शामिल हुआ, लेकिन 2023 से पहले की यहाँ पे बात हो रही है, राइट, और वैसे भी कंट्री की बात हो रही है तो देखिए 2023 से पहले अर्जेंटीना ये लेटेस्ट थी, ठीक है, जो सदस्य बनी थी कंट्री अर्जेंटीना बनी थी, राइट। तो इसको आप लोग याद रखिएगा कि हाल ही में, लेकिन 2023 से पहले कौन सा देश शामिल हुआ था G20 में, तो अर्जेंटीना शामिल हुआ था सबसे लास्ट, ठीक है। उसके बाद तो आपका अफ्रीकन यूनियन है आपका जो सदस्य बना है। अगला है कि which G20 member has the largest economy, so किस G20 सदस्य की अर्थव्यवस्था सबसे बड़ी है, तो ये यूनाइटेड स्टेट की है। Which G20 member has the highest population, G20 के किस सदस्य की जनसंख्या सबसे अधिक है, तो ऑब्वियसली इंडिया की, क्योंकि अभी just India surpasses China to become the most populous nation in April 2023। तो अप्रैल 2023 में इंडिया चाइना को भी पीछे छोड़ते हुए अब ज़्यादा पॉपुलेशन यहाँ पे इंडिया में हो चुका है, राइट।
अगला है हमारा कि which country has the second largest economy in the G20. So G20 में दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश की अगर हम बात करें तो ये चाइना है, ठीक है। हालांकि चाइना का यहाँ पे चाइना के प्रेसिडेंट आए नहीं थे, अपने प्रधानमंत्री को यहाँ पे भेजा था उन्होंने, तो चाइना का कोई भी यहाँ पे, अ, चाइना, चाइना के जो राष्ट्रपति है वो नहीं आए थे, राइट। तो China has the second largest economy in the G20, तो दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था चाइना की हो गई। Which country has the third largest economy in the G20? So G20 में तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश कौन सा है? तो ये जापान है, ठीक है। Japan has the third largest economy in the G20. ऐसे ही which country has the smallest, uh, economy in the G20? तो G20 में सबसे छोटी अर्थव्यवस्था वाला देश की अगर हम बात करें तो ये आपका है South Africa, right. South Africa है सबसे छोटी अर्थव्यवस्था वाला देश। How are the G20 countries selected? G20 देशों का चयन कैसे किया जाता है? तो the G20 countries are selected based on their economic importance. तो G20 देशों का चयन उनके आर्थिक महत्व के आधार पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि which country is the only African member of the G20? So कौन सा देश G20 का एकमात्र अफ्रीकी सदस्य है? तो South Africa. When did the India get the presidency of the G20? So Bharat को G20 की अध्यक्षता कब मिली? तो कब मिली थी? तो ये 1 दिसंबर 2022 को ही मिल गई थी, ठीक है। और ये रहेगा आपका 30 नवंबर 2023 तक, ठीक है। तो 1 दिसंबर 2022 को ये अध्यक्षता मिली थी। अगला है कि a delegation of how many members will be participated, participating in New Delhi summit of G20. So G20 के नई दिल्ली शिखर सम्मेलन में कितने सदस्यों का एक प्रतिनिधिमंडल भाग लेगा? तो टोटल तिरालीस, तिरालीस मतलब ऐसा लेना था, हालांकि यहाँ पे, अ, प्रतिनिधिमंडल की बात करी जा रही है तो तिरालीस यहाँ पे प्रतिनिधिमंडल थे, लेकिन आपको ये पता होगा कि, अ, जो आपका रूस हो गया, रूस हो गया और चाइना, ठीक है, तो रसिया हो गया एक और चाइना, इन दोनों के जो प्रेसिडेंट है वो नहीं आए थे। अ, रसिया ने अपने विदेश मंत्री को भेजा था और चाइना ने अपने प्रधानमंत्री को, राइट। तो टोटल तिरालीस मेंबर यहाँ पे, ठीक है, प्रतिनिधिमंडल जो हैं इन्होंने भाग लिया था। अगला है what is the G20, G twenty's total G D P. तो G20 की कुल कित-, कुल जी डी पी की कितनी है? तो G20 जो है वो कुल जी डी पी की कितनी है? तो ये आपका 85% ऑफ the world's G D P है, ठीक है, 85% थ्योरी में भी हमने देखा था। अगला है कि how many G20 summits have been held so far. So अब तक कितने G20 शिखर सम्मेलन आयोजित हुए हैं? सो टोटल 18 हुए हैं। जब अभी आपका ये जो समाप्त हुआ नाइन्थ से टेंथ सितंबर इंडिया का, तो अब तक टोटल 18 हो चुके हैं और ये 18वां था जो इंडिया में हुआ ये समिट, ठीक है। तो 2023 में जो इंडिया में G20 summit हुआ ये कौन सा था? 18वां था। अगला है कि who hosted the G20 summit 2018। So G20 शिखर सम्मेलन 2018 की मेजबानी किसने करी? तो ये करी थी अर्जेंटीना ने, राइट। अर्जेंटीना जो कि लेटेस्ट मेंबर था अफ्रीकन यूनियन से पहले, ठीक है। सो अफ्रीकन यूनियन से पहले अगर हम बात करें तो अर्जेंटीना था लेटेस्ट मेंबर और 2018 में इसने मेज़बानी करी थी।
राइट। अगला अगर हम बात करें so G20 was founded in which year? So G20 की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सो ये 1999 में हुई थी। अगला है कि which country will host the G20 summit in 2024? So G20, twenty twenty four में G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये ब्राज़ील करेगा, ठीक है, ब्राज़ील। तो इसके पहले का आपको याद होगा इंडोनेशिया बाली में हुआ था, अब ये ब्राज़ील में होगा, ठीक है। अभी शहर नहीं फिक्स है लेकिन ब्राज़ील में होगा, ऐसा फिक्स है। तो सेम यहाँ पे कि which country will host the G20 summit in 2025? तो 2025 में G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये साउथ अफ्रीका करेगा। वहीं पे the logo of G20 is inspired by which thing? G20 का logo किस चीज़ से प्रेरित है? तो ये इंडियन नेशनल फ्लैग से, राइट। और logo के बारे में अगर पूछे तो खिलता हुआ कमल का फूल। What percentage do the G20 countries contribute to the world population? G20 देश विश्व की जनसंख्या में कितना पर, आ, कितना प्रतिशत योगदान करते हैं? सो, यहाँ पे नियरली सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट नहीं, यहाँ पे सिक्सटी सिक्स परसेंट, लगभग सिक्सटी सिक्स परसेंट यहाँ लिखिए, क्योंकि ये दो तिहाई, पूरे वर्ल्ड का दो तिहाई पॉपुलेशन ये G20 कवर करता है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे सिक्सटी सिक्स परसेंट करिएगा, दो तिहाई। अगला है, हमने थ्योरी में भी देखा था ये दो तिहाई। अगला है कि why did the president of the United State Joe Biden call for the removal of Russia from G20? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने रूस को G20 से हटाने का आह्वान क्यों किया? So due to Russia invasion of Ukraine, ठीक है। तो रसिया का यूक्रेन पे जो आक्रमण हुआ था उसकी वजह से किया था ऑब्वियसली। अगला हमारा जो क्वेश्चन है कि in which year Saudi Arabia hosted G20 summit? So Saudi अरब ने किस वर्ष G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी करी थी? तो ये 2019 में इन्होंने करी थी। 2018 वाला किसने करा था? तो अर्जेंटीना ने करा था, ठीक है, अर्जेंटीना ने। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो 2019 का किसने किया? ये सऊदी अरब ने किया था। अगला है कि in which city Australia hosted the G20 summit in 2014? तो 2014 का जो ऑस्ट्रेलिया ने होस्ट किया था G20 summit वो किस शहर में करा था? तो वो ब्रिस्बेन में करा था, ठीक है, ब्रिस्बेन यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। ऑस्ट्रेलिया ने जो G20 शिखर समिट, सॉरी शिखर सम्मेलन किया था वो ब्रिस्बेन में करा था। अगला है कि which city hosted the second G20 summit? So दूसरे G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस शहर ने करी? सो ये लंदन, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम। आपने देखा था पहला यूएसए हो गया, दूसरा आपका यूनाइटेड किंगडम और तीसरा फिर से यूएसए था, ठीक है। तो ट्रिपल यू तो स्टार्टिंग के ही थे, ठीक है, ट्रिपल यू। अगला है who was the host leader in the first G20 summit? So प्रथम G20 शिखर सम्मेलन में मेजबान नेता कौन थे? तो ये थे जॉर्ज डब्ल्यू बुश, ठीक है। पहला जो शिखर सम्मेलन हुआ था वो अमेरिका में हुआ था और इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश, राइट। अगला क्वेश्चन है कि what is the venue of the G20 New Delhi summit 2023? So G20 नई दिल्ली शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन स्थल क्या है? So it was held in Bharat Mandapam International Exhibition Convention Centre, Pragati Maidan, New Delhi on ninth tenth September 2023। So यहाँ पे देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, अगर आपको जो भी ऑप्शन में दिखे, या तो भारत मंडपम दिखेगा या तो प्रगति मैदान दिखेगा, या फिर अगर ये दोनों नहीं दिखे तो international exhibition convention centre New Delhi ये आपको दिखेगा। तो यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें हैं, तो आप यहाँ पे सारी चीज़ों को देख सकते हो, राइट। कहाँ कहाँ हुआ था, कहाँ कहाँ क्या मतलब इसका क्या क्या नाम आप बता सकते हो।
तो भारत मंडपम कह सकते हो या फिर इंटरनेशनल एग्जीबिशन कन्वेंशन सेंटर कह सकते हो या फिर प्रगति मैदान, ठीक है। तो प्रगति मैदान में ये भारत मंडपम बनाया गया था, इस वजह से इसको भारत मंडपम नाम दिया गया था। तो आप जो भी ऑप्शन में हो उसको करेक्ट कर सकते हो। अगला है कि who is the host leader of G20 New Delhi summit 2023। So G20 नई दिल्ली शिखर सम्मेलन 2023 के मेजबान नेता कौन है? तो ऑब्वियसली भारत के अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अगला क्वेश्चन है कि when was the first G20 summit take place in India? Bharat में पहला G20 शिखर सम्मेलन कब हुआ? So ninth to tenth September in 2023, ये हमने देख लिया। अगला है is there any permanent secretariat or headquarters of G20? So क्या G20 का कोई स्थायी सचिवालय या मुख्यालय है? तो ये हमने देखा था कोई नहीं है, राइट। अगला है कि who design the India G20 presidency logo? तो भारत का G20 जो प्रेसिडेंसी logo है वो किसने डिजाइन किया? तो ये सुदर्शन पटनायक ने डिजाइन किया था। अगला क्वेश्चन है कि where did the first G20 Sherpa meeting under India's presidency hold? So Bharat की अध्यक्षता में पहली G20 शेरपा बैठक कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो शेरपा बैठक ये इंपॉर्टेंट आपका है, ठीक है। ये कहाँ पे हुआ था? उदयपुर राजस्थान, हमने देखा था, ठीक है। जो बैठकें थी थ्योरी में हमने देखा था कि भारत की अध्यक्षता में पहली जो G20 शेरपा बैठक हुई थी वो कहाँ पे हुई थी? भारत की अध्यक्षता की बात करी जा रही है तो उसमें ये उदयपुर राजस्थान में हुआ था, राइट। अगला हमारा है कि where did the first G20 culture group C W G meeting organised? तो यहाँ पे सी डब्ल्यू जी की बात हो रही है, राइट। सी डब्ल्यू जी का मतलब culture group, culture group, right. Culture यहाँ पे वर्किंग ग्रुप होना चाहिए, ठीक है। कल्चर वर्किंग ग्रुप की जो मीटिंग थी वो कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुई? सो प्रथम G20 संस्कृति समूह की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये खजुराहो में किया गया। तो मैंने बोला था कि जो जो इंपॉर्टेंट होगा हम लोग क्वेश्चन में करेंगे, तो यहाँ पे जो जो क्वेश्चन में है उसको आप लोग जरूर याद रखिएगा कि ये बैठकें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो आपका ये रहा शेरपा वाला, ठीक है, जो कि उदयपुर राजस्थान हो गया। उसके बाद एक आपका ये रहा जो कि आपका है कल्चरल वर्किंग ग्रुप मीटिंग, ये आपका हुआ था जो सांस्कृतिक समूह मीटिंग है, ठीक है, वो आपका कहाँ पे हुआ था? खजुराहो मध्य प्रदेश में। अगला है कि from where the theme of the 2023 G20 summit Vasudhaiva Kutumbakam is derived. तो ये कहाँ पे डिराइव हुआ, ठीक है, तो ये आपका from the N C N C N text of Maha Upanishad. मैंने बोला था कि ये इंपॉर्टेंट है आपका, ये कहाँ से लिया गया है, जो वसुधैव कुटुंबकम है, जो थीम है अब की बार जो था G20 2023 का, तो ये महा उपनिषद से लिया गया है, ठीक है, महा उपनिषद के संस्कृत पाठ से। अगला हमारा है कि which country is the permanent guest of G20। तो G20 2023 की यहाँ पे बात नहीं हो रही है, सिंपली G20 की बात हो रही है, ठीक है, G20 की। सो G20 शिखर सम्मेलन का ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन जो है कि वो किसी और का आ गया हिंदी में, ठीक है। So which country is the permanent guest of G20। So permanent का मतलब अस्थायी जो अतिथि है, अस्थायी अतिथि कौन सा देश है G20 का, जो कि हमेशा ये अतिथि रहता ही है, तो ये स्पेन है, ठीक है। स्पेन को हर एक जो G20 शिखर सम्मेलन होता है उसमें बुलाया ही जाता है, तो एक तरीके से ये परमानेंट गेस्ट है, राइट, स्पेन, स्पेन, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। अगला है India is inviting which guest country along with the member of G20 to take part in summit. So Bharat G20 के सदस्य के साथ किन अतिथि देशों को शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित कर रहा है या फिर करा था? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि एक तो आपके 19 कंट्रीज़ प्लस एक आपके यूरोपियन यूनियन आया था और वहीं पे एक अफ्रीकन यूनियन भी आया था, राइट। और साथ ही साथ अगर हम बात करें तो 9 देशों को इन्वाइट भी किया गया था। उनमें आपके कौन कौन थे हमने थ्योरी में देखा था, बांग्लादेश हो गया, मॉरिशस हो गया, इजिप्ट हो गया, Netherland, Nigeria, Oman, Spain, Singapore और यूएई। तो आपने अभी देखा कि जो स्पेन है वो परमानेंट गेस्ट है, राइट, स्पेन। अगला क्वेश्चन है कि what percentage do the G20 countries contribute to the global trade. So G20 देश वैश्विक व्यापार में कितना प्रतिशत योगदान करते हैं? सो ये भी हमने देखा था, वैश्विक व्यापार की बात अगर करें तो 75% का योगदान G20 की तरफ से ही है। मतलब G20 का अगर देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड में वैश्विक व्यापार में इसी का 75% योगदान है। अगला है कि what percentage do the G20 countries contribute to the world's land area. अब देखिए यहाँ पे पूछा है कि G20 देश विश्व के भूमि क्षेत्र में कितना प्रतिशत योगदान करते हैं। एक जगह आपने देखा था कि जनसंख्या वाइज कितना करते हैं तो वो दो तिहाई था लगभग 66.67%, और जबकि यहाँ पे आपका भूमि क्षेत्र का है, एरिया वाइज अगर हम बात करें तो पूरे वर्ल्ड में अगर G20 को केवल देखें तो ये लगभग 60% एरिया कवर करता है, ठीक है, क्षेत्रफल कवर करता है। अगला अगर हम बात करें यहाँ पे, so what is G20 women twenty, तो G20 महिला 20 क्या है? So the G20 women twenty is platform that women's empowerment and gender equality in the G20 countries. So G20 महिला G20 महिला 20 एक मंच है जो G20 देशों में महिला सशक्तिकरण और लैंगिक समानता प्रदान कर। अगला क्वेश्चन है कि which was the theme of the G20 summit in 2022 under the presidency of Indonesia. So Indonesia की अध्यक्षता में 2022 में G20 शिखर सम्मेलन का विषय क्या था? तो थीम यहाँ पे क्या था जो पिछला वाला हुआ था G20 शिखर सम्मेलन इंडोनेशिया में, सो ये थीम था रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर। ऐसे ही अगला क्वेश्चन हमारा है who is the leader representing European Union in G20 summit 2023। So G20 शिखर सम्मेलन 2023 में यूरोपीय संघ का प्रतिनिधित्व करने वाले नेता कौन हैं? तो ये हैं, ये हैं उर्सुला वॉन डेर लियन, ठीक है, जो कि प्रेसिडेंट ऑफ यूरोपियन कमीशन है। सो उर्सुला वॉन डेर लियन ये हैं यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष जो कि G20 शिखर सम्मेलन 2023 में यूरोपीय संघ का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। कौन थे ये? तो उर्सुला वॉन डेर लियन, इनको आप याद रखिएगा। अगला है कि Turkey hosted the G20 summit for the first time in which year. हालांकि सभी फर्स्ट टाइम ही कर रहे थे, एक यूएसए ऐसा है जिसने दो बार किया है G20 summit को होल्ड, राइट है। तो ये आपका अगर हम बात करें Turkey hosted G20 summit for the first time in which year, so 2015 में ये किया था, ठीक है। 2014 का आपने देखा था ऑस्ट्रेलिया, और 2015 का भी आपने देखा किसने किया, टर्की ने। तो कुछ तो चीज़ें आपको ऐसे ही क्वेश्चन करते करते ही याद हो जाएंगी। और पहले का तीन आपको याद है यू यू यू, मतलब यूएस से यूनाइटेड किंगडम और फिर से यूएस से, राइट। अब अगला देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे, who is the president of ASEAN develop development bank participating in G20 summit in 2023। So 2023 में G20 शिखर सम्मेलन में भाग लेने वाली एशियाई विकास बैंक के अध्यक्ष कौन हैं? कुछ यहाँ पे ऐसे अध्यक्ष भी हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो कि या तो सेंट्रल बैंक के हो सकते हैं या फिर किसी ऐसे संस्थान के, तो वो इंपॉर्टेंट है आपका। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है एशियाई विकास बैंक के अध्यक्ष, ठीक है, जो कि G20 शिखर सम्मेलन में भाग लिए थे, ये कौन थे? तो ये मासात मासात्सुगु असकावा, राइट है, मासात्सुगु असकावा, नाम ही इतना इनका डिफिकल्ट है, लेकिन आपको बस ऐसे ही एक बार पढ़ लेना है, मासात्सुगु असकावा। अगला है कि what is the name of I M F S, ठीक है, managing director participating in G20 summit 2023। तो I am F जो है, ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इनकी जो मैनेजिंग डायरेक्टर है वो कौन है? तो ये हैं क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा, ठीक है। तो क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा जो है वो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं I am F की, जो कि G20 शिखर सम्मेलन 2023 में भाग लिया था इन्होंने, राइट। तो G20 शिखर सम्मेलन 2023 में भाग लेने वाले I am F के प्रबंध निदेशक का नाम क्या है? तो ये है क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा, राइट। अगला क्वेश्चन हमारा है, who is the Sherpa of G20 twenty three held in India. So Bharat में आयोजित G20 twenty three के शेरपा कौन है? तो शेरपा के बारे में हमने बात करा था, तो ये थे श्री अमिताभ कांत, ठीक है, ये एक इंडियन ब्यूरोक्रेट हैं और दूसरे नंबर के नीति आयोग के ये क्या थे? सीईओ, राइट। नीति आयोग की अगर हम बात करें तो सेकेंड नंबर के ये क्या है? सीईओ थे, तो ये हैं श्री अमिताभ कांत। अगला क्वेश्चन हमारा है कि what is the name of Indian origin president of the World Bank who is participating in G20 summit New Delhi. So यहाँ पे देखिए बात करी गई है कि name of the Indian origin president of the World Bank, World Bank यहाँ पे बात करी है, who is participating G20 summit in New Delhi. तो वर्ल्ड बैंक में भारत के, मतलब भारतीय ओरिजिन की अगर हम बात करें तो जो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट हैं उनका क्या नाम है जिन्होंने G20 summit में भाग लिया? तो ये है अजय बंगा, ठीक है, Ajay Banga. So World Bank में भारत की तरफ से, मतलब भारतीय ओरिजिन के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं अजय बंगा, जिन्होंने G20 summit में पार्टिसिपेट किया था, राइट। अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है कि who is the leader representing the African Union in G20 summit 2023। So ये हैं अंजाली असोमानी, राइट। ये देखिए आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है क्योंकि आप सबने अभी याद किया होगा कि अभी जस्ट क्या हुआ कि एक और यहाँ पे कंट्री जुड़ गई जो कि है अफ्रीकन यूनियन, ठीक है, अफ्रीकन यूनियन। तो ये तो आपने याद कर लिया, लेकिन इनका जो लीडर है वो कौन है? तो वो है अंजाली असो, ठीक है, असोमानी, अंजाली असोमानी। ये कौन है? उनके लीडर है अफ्रीकन यूनियन के, और इनको सदस्य बना लिया गया है। अब ये G20 से कितना हो गया है? G21, ठीक है, टोटल 21 यहाँ पे प्रतिनिधित्व मंडल हो गए हैं, 19 अभी भी कंट्री हैं और दो आपके यूनियन हैं, राइट। तो ये आपके कुछ क्वेश्चन रहे। एक और आपका क्वेश्चन छूट गया है, लूला डिसिल्वा, ठीक है, जिनको अध्यक्षता मिली है ब्राज़ील की, राइट, ब्राज़ील की। तो वो आपका क्वेश्चन जो छूट गया उसको आप लोग एक बार जरूर देख लीजिए, लूला डिसिल्वा को। बाकी ब्राज़ील तो हमने कराया कि अगली जो अध्यक्षता है, ठीक है, 2024 की, वो कौन कर रहा है आपका? ब्राज़ील कर रहा है। तो और अध्यक्षता, अध्यक्षता जिसको मिली है वो कौन है? लूला डिसिल्वा। बस इतना आपको याद रखना है, राइट। तो I hope कि यहाँ तक आपको ठीक ठाक लगा होगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, tata and bye bye.